कैसे हैं आप लोग सान ट्यूटोरियल में आप लोगों का स्वागत है मैं आसा करता हूं कि आप लोग साइन्स की प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छी तरह से कर रहे होंगे जो अभी सी बीसी बोड की एकजाम होने वाला है इस ट्यूटोरियल में यह वीडियो लगबग पांचो चैप्टर मिला करके उसमें से हमने इंपोर्टेंट क्वेस्चन को एक्स्ट्रेक्ट किया है और यह वीडियो जो है बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है इसे सुरू से लाज तक जरूर देखिएगा क्योंकि इससे आप लोगों को यह फाइदा होगा कि आप त पूछे जाएंगे वह सभी इसमें कवर हो जाएगा तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह जैसे कि आप लोगों को पता है कि 20 नंबर के क्वेस्चन जो है वेरी शाट अंसर टाइप के क्वेस्चन पूछे जाएंगे उसमें से केमेश्ट्री के लगभग 6 क्वेस् मेंगनिशियम फम एलेर इसकांसर है मेंगनिशियम फामलेयर अफ मेंगनिशियम मेंगनिशियम अक्साइड वेन एक्वोग तो रियुग्छे दिस लेयर प्रिवेंट्स तो रीय्क्छे इसका है क्लीन्ड विफर बर्निग यह सैकnd क।े सेकंड ऊग्वेस्चन आएगे रा प्लस CO2 तो यह क्विक लाइम इधर नीचे आप लोगो क्विक लाइम जो है देना है क्योंकि आप लोग रियक्शन को यह बता रहे कि क्विक लाइम का क्या बनेगा तो यहां पे लिखना है तो फुल मॉक्स जो है जब मिलेंगे इसका अंसर हम ऐसे लिखेंगे तो इसका अंसर हम ऐसे लिखेंगे such reaction in which there is an exchange of ions between the reactants are called double displacement reactions next question है give an example of decomposition reaction with chemical formula तो यह ऐसे आप chemical formula लिखेंगे CaCO3 इसको heat करेंगे तो CaO plus CO2 यह gas हो जाएगा यह जो है solid हो जाएगा next question है what is skeletal equation the unbalanced chemical equation is called skeletal equation आप लोगों को पता है कि equation always balanced होता है लेकिन अगर वो unbalanced होगा तो उसको हम skeletal equation बोलते हैं next question देखिए balance the following chemical formula यह chemical formula दिया है C6H12O6 plus O2 CO2 plus H2O FeSO4 Fe2O3 plus SO2 plus SO3 इसको आप लोगों को balance करना है तो balance करना तो most probably मैं hope करता हूं कि सभी लोगों को आता होगा यह very simple है यह C6H12O6 यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 6 यहाँ पर हम लगाएंगे और यहाँ पर भी 6 लगा देख और यहाँ पर 6 लगँगा तो यह balanced हो जाएगा जैसे carbon का हम यहाँ से देख सकते हैं अगर यह के वहल यहां पर टू लगा देते हैं तो यह जो है बैलेंस हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन देखते हैं राइट दा नेम आफ सबस्टेंस विच इस यूजड इन फोटोग्राफी फोटोग्राफी में कौन सा सबस्टेंस यूज़ होता है तो AZBR इस यूजड इन फोटोग्राफी सिल्वर ब्रोमाइड इस यूजड इन फोटोग्राफी नेक्स्ट क्वेस्टन है नाइट्रोजन इस फ्लॉश्ट इन आयल कांटेनिंग फूड आइटम्स पैकेट्स नाइट्रोजन एक्स आइज यह multiple choice question में देगा यह है reducing agent, antioxidant, accident, dehydrating agent तो यह अपका आंसर होगा antioxidant हो जाएगा next question आते है which allotrop of carbon is in the form of saucer ball तो carbon का कौन सा allotrop है जो saucer ball के रूप में होता है तो यह चार अपसंदिये गए है graphite, diamond, fluorine and none of this तो इसका आंसर होगा fluorine next question है what is exothermic reaction exothermic reaction क्या है तो reaction in which heat is released along with the formation of products are called exothermic chemical reaction next question पे हम आजाते है decomposition of vegetable matter is known as endothermic, exothermic तो इसका आंसर होगा आपका exothermic next question है what is endothermic reaction endothermic reaction क्या है तो reaction in which energy is absorbed are known as endothermic reaction next question है what is precipitation reaction reaction which produce a precipitate is called precipitation reaction next question है the surface of copper powder becomes coated with black white this is because oxygen is added to copper and copper oxide is formed next question है the ashes of magnesium burn is black, brown, white, pink तो आपका आंसर होगा C. White next question है what is olfactory indicator there are some substances whose order change in acidic or basic media these are called olfactory indicators examples में आप ऐसे दे सकते vanilla onion and clove can be used as olfactory indicator इसके बाद next question आजेगे balance the following chemical sorry next question हो जाएगा acid change the color of blue litmus to acid blue litmus को किस में change करता है यह multiple choice question में पूछ सकता है a yellow b black c red d none of above तो यह अपका answer red होगा next question आजेए what is neutralization reaction neutralization reaction क्या है इसका answer the reaction between an acid and a base to give a salt and water is known as neutralization reaction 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 next question पे आईए what is pH scale ऐसे question पूछ सकता है कि pH scale क्या है तो it is a scale for measuring hydrogen ion concentration in a solution called pH scale it is work within 0 to 14 मतलब जो scale का जो measuring scale है वो 0 से 14 के beach में होता है next question हम आते हैं how does the flow of acid rain water into a river make the survival of aquatic life in the river difficult narrow range of pH change that is 7 to 7.8 इसके beach में ही जो है aquatic life जो है survive कर सकती है when pH of rain water is less than 5.6 is called acid rain when acid rain flow into the river it lowers the pH of river water the survival of aquatic life is such river becomes difficult होता क्या है कि जब acid rain होता है तो नदी की पानी का जो है pH value जो है यह जो है change हो जाता है और जैसे कि इसमें दिया गया है कि यह 5.6 से नीचे होगा तो उनके लिए जो है दिक्कत होता है aquatic life के लिए तो इसका अंसर आप ऐसे लिखेंगे next question है write the chemical name which is used as antacid in case of excess acid formation तो यह भी बहुत important question है यह पूछा जाता है तो यह आपका अंसर लिखेंगे magnesium hydroxide यह इसका chemical name है इसको milk of magnesium भी हम बोलते है next question आईए tooth decay starts when the pH of the mouth is tooth decay जो है कभी start होता है जब pH value greater than 5.5 होता है या less than 5.5 होता है तो इसमें इसका अंसर होगा B less than 5.5 next question है what is chlor alkali process इसका अंसर है when electricity is passed through an aqueous solution of sodium chloride sodium chloride इसको called brine भी बलते है it decomposed to form sodium hydrochloride this process is called chlor alkali process next question है write the chemical name of the bleaching powder यह multiple choice question आ सकता है ने चीएल है बी है cacoo3 ccaocl2 dcaoh2 तो इसका अंसर होगा आपका cacol2 next question है write the chemical formula of baking soda तो इसका chemical formula हो जागा sodium hydrogen carbonate nah co3 यह दोनों आप लोगों को लिखना है यह word में भी लिखेंगे इसका chemical formula भी लिखेंगे जब इसका full marks आप लोगों को मिलेगा write the chemical name of washing soda इसका है Na2CO3.10H2O next question next question देखते हैं next question है write the chemical name of plaster of paris plaster of paris का chemical name जो है लिखना है तो इसका name है calcium sulfate hemihydrate caso4.1H2O next question है define the following malleability and ductility यह दोनों को जो है define करना है हम देखते है malleability क्या है when metals can be beaten into thin sheets this property is called malleability और ductility क्या है the ability of metals to be drawn into thin wire is called ductility next question देखते है write the name of metals which are good conductor of heat तो इसका अंसर होगा silver and copper next question देखे है what is PVC? why electric wires coated with such substances? तो पहले तो PVC का full form लिखेंगे polyvinyl chloride very simple है यह बड़ा वर्ट देखेंगे खरपाने की जूट नहीं है P polyvinyl chloride is a rubber like material which is bad conductor of electricity that's why electric wires are coated with PVC next question है what is sonorous? the metals that produce a sound on striking a hard surface are said to be sonorous तो यह छोटे छोटे डिफिनिशन है जो की एक नंबर में पूछे जा सकते है यह बहुत ही important है 33 देखेंगे question write the name of non-metal which is liquid form तो यह bromine है next question है write the name of metal which exists in liquid form यह आपका जो है mercury है जो की liquid form में होता है next question write the name of metals which have very low melting point they can melt even keeping on palm मतला अगर उसको हम palm पे भी रखेंगे अपने हथेली पे रखेंगे तो उसका जो है वो पिघल जाएगा तो यह कौन से है तो यह है आपका gallium and cesium next question है write the two allotrop of carbon carbon के दो allotrop जो है लिखने है तो यह diamond पहला और दूसरा है graphite next question write the name of metals which can be cut by knife मतलब कि जो metals बहुत soft होते हैं जिसको आप knife से भी काट सकते हैं तो यह lithium, sodium and potassium there are sorry these are alkali metals तो यह तीन जो है आपका lithium है sodium and potassium है जो की knife से भी आप इसको काट सकते हैं write the name of metals which will catch fire if kept in open तो इसका answer आप लिखेंगे sodium and potassium यह जो है दो है आपके metals जो है जो की ओपेन में जो है अगर रखने से जो है fire हो जाए fire they catch fire hence to protect them and to prevent accidental fire they are kept immersed in kerosene आयल तेखिए हम यह question हर chapter से हम लोग ने लिया है और ऐसा इसको हमने prepare किया है कि इससे वेरी यह important questions जो है बने हुए हैं हमने बनाया हैं और इसमें दो dual benefit है एक तो इसके आप लोग capable होंगे एक एक number के पूरे question करने के लिए और दूसरा आपका पूरा पूरा पांचो चेप्टर जो है आपका revise भी हो जाएगा इसके थूँ तो video कौन तक आप लोग पका देखिए what is ore? minerals contain a very high percentage of particular metal and the metal can be profitably extracted from it these minerals are called ores next question write the name of metals which are never found in free state तो यह आपका है potassium, sodium, calcium, magnesium and aluminum write the name of ore of mercury देखे यह यह भी बहुत important है यह question या तो multiple choice में आ सकता है या आपको लिखने के लिए आ सकता है तो हमने एक-एक line का question जो बनाया है तो आप लोग यह मत समझेगा कि यह जो है किवल ऐसे लिखने के लिए आएगा अगर आप लोगों को जनकारी रहेगी तो जैसे कि यह इसी question को जैसे अगर इसमें multiple choice में भी अगर पूछेगा तो अगर आप लोगों को यह पता रहेगा तो you can choose the right answer तो सीना बार HGS is an ore of mercury next question is what is CNG which gas is used as CNG CNG is compressed natural gas methane are methane are sorry methane is widely used as a fuel and is a major component of CNG and biogas methane जो है compressed natural gas में आता है और यह जो है CNG और biogas का major component है इसमें जो है यह used होता है what is covalent bond bonds which are formed by sharing of an electron pair between two atoms are known as covalent bond next what is catination carbon has the unique ability to form bonds with other atom of carbon giving rise to large molecules this property is called catination next question जेख्टे है define saturated and unsaturated compounds तो इसका आएसे लिक लिकेँ है जो है एसे लिकें है तो जिसके बीच में single band होता है वो जो है आपका saturated होता है and जिसमें double or triple होता है वो unsaturated होता है very simple है आप लोगों को समझना भी है और जो है समझ के याद भी करना है next है write the following hydrocarbons, alkynes, alkynes and alkynes तो hydrocarbon का alkynes और alkynes यह pronunciational almost same ही रहता है लेकिन इसमें यहाँ पे a है यहाँ पे e है यह भी बहुत बार पूछा गया है एक एक नंबर में इसको हम देख लेते हैं एक बार hydrocarbon के definition पहले देखते हैं hydrocarbon compounds which contain only carbon and hydrogen are called hydrocarbon जिसमें carbon and hydrogen होते हैं उसको हम hydrocarbon बोलते हैं alkynes में है saturated hydrocarbons are called alkynes and इसमें alkynes में देखे the unsaturated hydrocarbons which contain one or more double bond are called alkynes and alkynes में क्या है those containing one or more triple bond are called alkynes तो इसको आपको बहुत बढ़िया से समझना है इसमें कुछ नहीं है थोड़ा सा जो है केवल single bond double bond and triple bond में यह differentiate है इसको आप लोग पक्ता जो है देख लीजेगा एक्जाम के लिए बहुत बहुत ही important है right to oxidizing agent अब जो है दो oxidizing agent जो है लिखना है तो दो oxidizing agent आपका है potassium permagnate यह alkaline है and potassium dichromate यह acidified है तो यह जो है दो oxidizing agent है इसको यह भी आ सकता है लिखने के लिए defined catalyst catalyst are substances that cause a reaction to occur or proceed at a different rate without having part of it मतलब catalyst वो substance है जो की reaction में chemical reaction में डालने से उसकी जो है क्रिया को घटा बढ़ा सकते हैं ज्यादा बढ़ाने के लिए ही यूज होता है बट वो उस क्रिया का part नहीं होते हैं उसको हम catalyst बोलते हैं next question देखिए why ethanol is used in making the medicine it is very good solvent because of this property ethanol is used in medicines like cup syrup and in tincture iodine यह जो बहुत अच्छा solvent होता है इसलिए इसको medicines में use करते हैं write the name of glacial acetic acid यह भी question आ सकता है कि glacial acetic acid का नाम देना है तो इसका answer होगा ethnoic acid is called glacial acetic acid यह क्यों है इसका दो लाइन आपको यहां पर लिखना पड़ेगा the melting point of pure ethnoic acid is to 90 degree kelvin and hence it often freezes during winter in glacial acetic acid जो है बोलते हैं what are esters? esters क्या है? esters are sweet smelling substances these are used in making perfumes and as flavoring agent यह इसका answer पैसे लिखेंगे next question है what is scum? scum क्या है? when a soap is used in hard water a solid substance formed is called scum this is because charred calcium and magnesium particles present in water reacts with soap to form an insoluble substance इसका answer यह भी बहुत important है यह बहुत बार जो पूछा गया है who invented triads? triads को किसने invent किया है? जर्मन साइंटिस्ट जॉन वेलफरंग और डोबने निर्यार तो देखें इसमें अगर आप यह नाम भी अगर लिख देते हैं यह जो है question हो सकता है कि आपको multiple choice में दे who invented triads तो आपको ज़िए इसका जो है नाम याद रखना है यह जो है तो आप इसको असानी से लिख सकते हैं next question देखते हैं why newland arrangement of elements called he found that every eight elements had properties similar to that of the first he compared this to the octaves found in music therefore he called it the laugh octaves जैसे कि music में सारे गामा पदनी साव होता है उसी तर्ज पर जो है इन्होंने वो किया कि जो eight जो elements है उनकी property जो है same होती है तो आठट को उन्होंने एक साथ रखा तो यह इसका answer है से आप लिखेंगे next question है how how many groups and periods are in modern periodic table मतलों कि how many groups and periods are in modern periodic table में कितने groups and periods है इसका answer है modern periodic table has eighteen vertical columns known as groups and seven horizontal rows known as periods next देखिए why should curd and sour substances not to be kept in brass and copper इसका answer अप ऐसे लिखेंगे कर्ड and sour substances जो की acidic होते हैं reacts with copper and forms toxic compounds which may be which may be unfit for human consumption and it may cause food poisoning तो reaction करके toxic formation होता है acid का जो है metal के साथ में तो that is very dangerous food poisoning जो हो जागा तो इसका answer जो है आपको इस तरह लिखना है next question देखते हैं name the functional group present in each of the following organic compound CS3 CO CS3 दूसरा है C2H5 COOH तो पहले में जो है ketone है आपको यहां से identify करना है यह जो है आपका functional तो यह CO ketone है और यहां से COOH है यह जो है आपका carboxylic acid जो है तो इसमें इसका answer जो है आप ऐसे लिखेंगे next question है why do ionic compounds have high melting points ionic compounds होते हैं वो उनका melting points high क्यों होता है तो ionic compounds have high melting points because they have high intermolecular force and hence a large amount of energy is required to break the strong bond next question है which element has twice as many electrons in its section second cell as its first cell पहला है neon helium sodium carbon इसका answer carbon हो जाएगा write the name of dehydrating agent dehydrating agent का नाम लिखना है तो इसका the concentrated sulfuric acid can be regarded as dehydrating agent तो इस video में हमने chemistry के 60 questions को cover किया है एक एक नंबर का जो की बहुत ही important है इसमें से guaranteed है कि जितने भी multiple choice के question या very short answer type के जो question एक एक short answer type के question है जो three marks के होते हैं उसको हम cover करेंगे और वो video जल्दी ही हम लोग लेकर के आएंगे लेकर के आएंगे तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजेगा ताकि आने वाले video का notification आपको मिलता रहे और आप exam में हमारी यही कोसिस है कि बच्चे जो है बोलते हैं कि जो science में chemistry पार्ट जो हमारा कमजोर है तो हमने ऐसा mechanism त्यार किया है ताकि जो है कोई भी चैप्टर से कोई भी पार्ट जो है अच्छूता नरा जाए और अगर आपके वाल इस notes को पढ़ लेते हैं तो guaranteed है कि आप बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे तो आने वाली video जो हम बहुत ही जल्दी लेकर आएंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तब तक के लिए थैंक यूँ